आज मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल अलग तरीके से इडली की रेसिपी जो हम आलू से बना के तैयार करेंगे। काफ़ी सारी आपने इडली बनाई भी होगी, खाई भी होगी। ये एकदम अलग तरीके की इडली है। बिना इडली स्टैंड के हम इन इडलियों को बनाकर तैयार करेंगे। एकदम जालीदार, एकदम रुई जितनी सॉफ्ट हमारी ये इडली बनकर तैयार होगी। तो यहाँ देखिए मैंने एक अच्छे मीडियम साइज़ का आलू लिया है, ये उबला हुआ आलू है। अब यहाँ पर हमें एक मिक्सी जार लेना है। तो यहाँ पर हम आलू के अब टुकड़े कर लेंगे। यहाँ पर छोटे टुकड़े आप कर लें इसके। तो यहाँ पर हमने एक आलू के छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अब इनको हम यहाँ पर मिक्सी जार में डाल देंगे। एक बार आप इस इडली को बनाएं, आप हर बार यही इडली बनाना पसंद करेंगे। इतनी शानदार ये इडली बनकर तैयार होगी। यहाँ पर हमने एक कटोरी बारीक सूजी ली है और आधा कटोरी यहाँ पर हमने दही लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर मोटी सूजी भी ले सकते हैं। आधे कटोरी हमने पानी डाला है। अब इनको हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे यहाँ पर। तो देखिए सूजी को हमने अच्छे से ब्लेंड कर लिया। अब इसको हम बाउल में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने इसको बाउल में निकाल लिया है। ये थोड़ा थिक लग रहा है तो दो चम्मच जितना हम इसमें पानी डालेंगे। ज़्यादा पानी हमें इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। जिस तरह से इडली का बैटर होता है उसी तरह से हमें इस बैटर को रखना है। आलू डालने से एकदम ये इडली एकदम सॉफ्ट और बहुत जालीदार एकदम मुलायम बनती है। तो इस तरह से आप इसको तीस से चालीस सेकंड के लिए फेंटें। तो देखिए इसको हमने अच्छे से फेंट लिया है यहाँ पर। अब यहाँ पर हम इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक डाल सकते हैं। तो नमक डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे यहाँ पर। अब नमक डाल के हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसको अब हम यहाँ पर साइड में रखते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर इस तरह का अप्पे पेन लिया है जिसमें हम थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर देंगे। अगर आपके पास अप्पे पेन नहीं है तो आप इसको इडली स्टैंड में बना सकते हैं या फिर किसी भी स्टील की कटोरी में इन इडलियों को बना सकते हैं। मैं हमेशा ही इडली इसी में बनाती हूँ अप्पे पेन में। तो देखिए बैटर भी हमारा यहाँ पर अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर हम इसमें थोड़ा सा खाने वाला सोडा डालेंगे। आप सोडे की जगह पर यहाँ पर इनो भी डाल सकते हैं, पर सोडा हर घर में अवेलेबल होता है और एकदम लो बजट होता है ये। तो देखिए इसको सोडे को डाल के हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है यहाँ पर। और उधर हमने जिस बर्तन में हम इनको स्टीम करेंगे उसको भी गैस पे रख दिया है। अब यहाँ पर हम इसमें थोड़ा थोड़ा बैटर डाल देंगे। एक बार आप इस तरीके से इडली बनाएं, बहुत शानदार इडली बनकर तैयार होती है और बच्चे इस इडली को बड़े शौक से खाते हैं। तो देखिए हमने सारे अप्पे पैन में इडली डाल ली है। अब देखिए हमें इसे कढ़ाई के ऊपर रख देंगे इस तरह से अप्पे पैन को और इसे लिड से कवर कर देंगे छः मिनट के लिए। छः मिनट में हमारी इडली बनकर तैयार हो जाएगी। तो देखिए छः मिनट हो चुके हैं, हमारी इडली अच्छे से स्टीम हो चुकी है। तो इसमें बैटर बिल्कुल भी लग के नहीं आ रहा है। तो इन इडलियों को हम निकाल लेंगे यहाँ पर। तो इडली को हम यहाँ पर थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो इसको अब हम यहाँ पर साइड में रख देते हैं। तो देखिए इडली हमारी हल्की ठंडी हुई है, ज़्यादा ठंडी बिल्कुल भी नहीं हुई है। तो इनको प्लेट में निकाल लेंगे और जो बचा हुआ बैटर था उसको भी हम यहाँ पर इसी तरह से इडली बना लेंगे। तो यहाँ पर सिर्फ इसको आपको हाई फ्लेम पे छः मिनट के लिए स्टीम करना है। छः मिनट में इडली बनकर तैयार हो जाती है। तो देखिए बिना इडली स्टैंड के हमने इन इडलियों को कितनी आसान तरीके से बनाकर तैयार किया है। तो दूसरा बैच भी हम इसी तरह से स्टीम कर लेंगे यहाँ पर।
आप देख सकते हैं एक कटोरी suji में हमारी इतनी सारी इडली बनकर तैयार हुई है। तो इडली हमारी सारी कंप्लीट है। आप चाहें तो इन इडलियों को ऐसे ही ले सकते हैं या फिर इसमें हम एक तड़का लगाएंगे। आप देख सकते हैं एकदम जालीदार हमारी इडली बनकर तैयार हुई है। रुई जितनी सॉफ्ट हमारी इडली बनी है ये। तो चलते हैं हम गैस की तरफ। अब यहाँ पर हमने गैस पर एक फ्राई पैन रखा है जिसमें हमने थोड़ा सा ऑयल डाला है। ऑयल को अच्छे से गर्म होने दिया है हमने। इसके बाद हमने यहाँ पर थोड़ी सी हरी मिर्ची डाली है, थोड़े से राई और थोड़ा सा हम यहाँ पर जीरा ऐड करेंगे। इसमें सारी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से चटकने देंगे। इसमें थोड़ा सा हम यहाँ पर करी पत्ता डाल देते हैं। अगर आपके पास इसमें से कोई चीज़ नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। अब जो हमने इडली स्टीम करके रखी थी उन इडलियों को हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर इन इडलियों को हम अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर हम थोड़े से इसमें तिल ऐड कर रहे हैं। तिल टोटल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो ऐड कर दें, नहीं तो इनको स्किप कर सकते हैं। अब इसमें यहाँ पर मैं थोड़ा सा मैगी मसाला डाल रही हूँ। मैगी मसाले से इस इडली का काफ़ी टेस्ट बढ़ जाता है और इसी तरह से मैं इडली बनाती हूँ तो बच्चे बड़े शौक से खा लेते हैं इनको। तो मसाला डाल के हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। आप अपना मनपसंद इस चटनी के साथ इस इडली को ले सकते हैं। तो देखिए गैस हमने बंद कर दिया है, इडली हमारी कंप्लीट है यहाँ पर। तो इसमें यहाँ पर हम थोड़ा सा धनिया डाल देते हैं। धनिया डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस तरह से एक बार आलू डालकर आप इन इडलियों को ज़रूर से बनाएं। अगर आपके पास बड़ा इडली स्टैंड है तो आप इसमें यहाँ पर बड़ी इडली भी बना सकते हैं। तो चलिए इनको सर्व करते हैं अब। तो देखिए हमारी इडली एकदम तैयार है, एकदम जालीदार, एकदम रुई जितनी सॉफ्ट हमारी ये इडली बनकर तैयार हुई है। वो भी बिना इडली स्टैंड के हमने इन इडलियों को बनाकर तैयार किया है। तो सिर्फ छः मिनट लगते हैं एक बैच की इडली को बनने में। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस तरह की इडली की रेसिपी को ज़रूर से शेयर करें ताकि वो भी इस तरह से इडली बना सकते हैं। अगर कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you so much.